दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Facebook प्रोफाइल पर फॉलो बटन कैसे लगाते हैं, Facebook प्रोफाइल पर फॉलो का ऑप्शन कैसे लाते हैं। मैं आपको न्यू अपडेट के बारे में बताऊंगा। दो मिनट में आपकी Facebook प्रोफाइल पर फॉलो बटन लग जाएगा। पहले आपको ये देखना है आपकी प्रोफाइल पर फॉलो बटन आ रहा है या एड फ्रेंड का बटन आ रहा है। आपकी Facebook प्रोफाइल दूसरों के facebook में किस तरह से दिखाई देती है वो आप देख सकते हैं। तो पहले आपको चेक कर लेना है। कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको प्रोफाइल पर आना है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा व्यू अस, आपको इस पर क्लिक करना है तो आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल पर ऐड फ्रेंड का बटन आ रहा है। इस तरह से मेरी प्रोफाइल दूसरों के facebook में दिखाई देती है। अब यहाँ पर हम ऐड फ्रेंड को हटाकर फॉलो बटन लगाएंगे। तो यहाँ से बैक आ जाना है। सबसे पहला काम आपको करना है facebook ऐप को अपडेट, ठीक है। इसके बाद आपको ऊपर में यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। जो स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ उसे आपको फॉलो करना है, थोड़ा सा भी वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है। यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, how people find and contact you, आपको ये वाली सेटिंग ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में आपको एक सेटिंग मिलेगी, who can send you friend request, यहाँ पर ये एवरीवन पर सेट है, आपको इस पर क्लिक करना है। अब नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स, आपको इस पर सेट कर देना है और देख लेना है ये फ्रेंड पर सेट हुआ है या नहीं। सेट हो गया। अब यहां से आपको बैक आना है। अब यहां पर दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, आपको ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहां पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिल जाएगी, आप देखेंगे फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, ये फ्रेंड पर सेट है तो आपको इसे पब्लिक पर सेट कर देना है। पब्लिक पर सेट करने के बाद आपकी Facebook प्रोफाइल पर फॉलो का बटन आ जाएगा। लेकिन यहां पर कुछ लोगों को प्रॉब्लम आती है, पब्लिक का बटन काम नहीं करता है। तो यहां पर दोस्तों ये इसलिए काम नहीं करता है क्योंकि आपने अपनी Facebook प्रोफाइल पर लॉक लगाया है। पहले आपको क्या करना है, Facebook प्रोफाइल से लॉक को हटा देना है और यहां पर आकर आपको इसे पब्लिक पर सेट कर देना है। तो यहां पर यह पब्लिक पर सेट हो जाएगा, आपकी Facebook प्रोफाइल पर फॉलो का बटन आ जाएगा और इसके बाद दोबारा से आप अपनी Facebook प्रोफाइल पर लॉक लगा सकते हैं, अपने अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं। तो यहां पर हम देख लेते हैं फॉलो बटन आया है या नहीं। तो यहां पर आना है प्रोफाइल पर, यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब यहां पर दोस्तों व्यू अस पर क्लिक करना है तो आप देखेंगे फॉलो बटन आ गया। इस तरह से दोस्तों आप Facebook प्रोफाइल पर फॉलो बटन लगा सकते हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।